Hi friends, very very good morning, welcome back new vlog. मैं पूजा आप सबका एक न्यू व्लॉग में स्वागत करती हूँ। तो माय ऑल यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब? होप करती हूँ बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और आज है कौन सा डे यार, मुझे याद ही नहीं रहता कौन सा डे है क्या है। हाँ, आज है बुधवार और बुधवार इवनिंग का व्लॉग है ये। मैं हमेशा इवनिंग मॉर्निंग रूटीन शेयर करती हूँ, तो सोचा चलो आज इवनिंग रूटीन ही शेयर कर देती हूँ। और अभी सो के उठी हूँ, दोपहर को खाना खा के सो गई थी। और मेरे लुलू को देखिए बेड पे लेटा था, जैसे मैं सारा चीज़ बेड से उतार रही हूँ तो उसको पता चल गया है बेड शीट चेंज करने वाला है, इसीलिए वो खुद से उतर गया, मुझे बोलना भी नहीं पड़ा है। बहुत अच्छा है, हर चीज़ समझता है, बोलने का ज़रूरत नहीं पड़ता है। भले ही वो बात नहीं कर पाता है लेकिन बहुत ही मतलब हर चीज़ फील कर सकता है वो। वहाँ इंसान जैसे ही है, ऐसा ही सोचो, इंसान जैसे टेस्टी टेस्टी खाना खाने के लिए, मतलब जैसे मैं इंसान का छोड़िए, मेरे मैं जैसे टेस्टी टेस्टी खाना खाने के लिए सोचती हूँ, मिठाई ज़्यादा खाना पसंद करती हूँ, तो वो भी मतलब वैसा ही है, मेरे जैसे ही है। उसको भी अच्छा अच्छा नया नया चीज़ दो, खाने में बहुत ही इंटरेस्ट रखता है और कुछ नहीं। तो देखिए बेडशीट जो है मैंने कल ही बिछाया, इसीलिए आज चेंज नहीं की हूँ। सारा को निकाल के जो भी धूल डस्ट था उसको थोड़ा सा झाड़ के फिर दोबारा इसी को बिछा दे रही हूँ, क्योंकि गंदा हुआ नहीं है तो चेंज नहीं करूँगी। और अब खाना खा के ना मैं सो गई थी, अभी बज रहा है शाम के पाँच बज रहा है, मैं साढ़े चार बजे सो के उठी हूँ। और अभी गर्मी का टाइम है, पंखा वगैरह चलता है तो धूल बाहर से बहुत ज़्यादा पंखा में खींचता है, तो इधर उधर बहुत ही गंदगी मतलब डस्ट दिखता है। और देखिए मेरे पास है रोज़ वाटर, मैं इसको थोड़ा सा ना बेड पे छिटक दे रही हूँ, क्योंकि जो गुलाब जल है ना इसका खुशबू मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो मैं जब भी सो के उठती हूँ ना, हमेशा बेड पे थोड़ा सा मतलब क्लीन जब करती हूँ तब बेड पे थोड़ा सा ना गुलाब जल छिड़क देती हूँ, क्योंकि इसका जो खुशबू है ना पूरा माइंड फ्रेश हो जाता है, बहुत अच्छा लगता है। कभी कभार परफ्यूम डालती हूँ, जो रूम फ्रेश करने वाला आता है उसको डालती हूँ। अभी फ़िलहाल उसको दो तीन महीने से यूज़ नहीं कर रही हूँ। अभी गुलाब जल का छिटक रही हूँ, क्योंकि गुलाब जल का जो खुशबू है मुझे बहुत अच्छा लगता है। और मैंने एक रुमाल लेके आया है, देखिए ये जो डोर है इसमें पूरा धूल डस्ट जम गया है, क्योंकि अभी पंखा चल रहा है, बाहर का जितना सारा धूल डस्ट है सब अंदर खींच रहा है। गाइस इतना गर्मी है ना, क्या बताऊँ, पूरा हाल बहुत ख़राब हो रहा है। कूलर चालू करना पड़ेगा, लेकिन अभी मौसम भी चेंज हो रहा है, तो मतलब अभी सर्दी से गर्मी आया है ना, तो मौसम के चलते थोड़ा तबीयत भी ख़राब होने लगता है। इसी वजह से ना गर्मी सह के अंदर में फिर भी सो लेती हूँ, क्योंकि अभी गर्मी ठंडी से गर्मी आया है तो मौसम ऐसे ही तबीयत ख़राब हो रहा है, फिर से कूलर चालू करके सोने जाएंगे तो फिर बिस्तर से उठ ही नहीं पाएंगे।
इसी वजह से गर्मी बर्दाश्त कर रही कूलर में ही पंखा में ही काम चला रही हूँ, लेकिन अभी सोच रही हूँ कूलर एक दो दिन बाद अंदर कर देंगे। और इसमें जितना सारा धूल डस्ट था, मैंने थोड़ा सा रुमाल को गीला करके लेके आई हूँ और इसको थोड़ा सा पोंछने से क्लीन हो गया है। ज़्यादा ऐसे तो गंदगी था नहीं हल्का हल्का ऊपर से डस्ट गिरा है तो उसको गीला रुमाल से पोंछने से पूरा क्लीन हो गया है। बहुत अच्छा लगता है। एक बार अगर निकालने से, पोंछने से निकाल जाता है तो बहुत ही अच्छा लगता है, नहीं तो ऐसा रहता है ना कि गंदा हो जाता है घिस घिस के पूरा परेशान हो जाती हूँ। इसीलिए ना जब भी थोड़ा बहुत गंदा रहता है ना तो तुरंत क्लीन कर देती हूँ, ताकि मुझे बाद में ज़्यादा मेहनत ना करना पड़े। डेली डेली थोड़ा थोड़ा करके मेहनत करूँगी, ठीक है, लेकिन एक साथ ज़्यादा करना तो मेरे को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। और ये वाला जो है टीवी, इसको भी क्लीन नहीं की हूँ, बहुत दिन हो गया टीवी भी हमने देखा नहीं है, क्योंकि टीवी देखने का आजकल मन ही नहीं करता। उस टाइम ली थी लेकिन कोई देखता नहीं है, ऐसे डब्बा के डब्बा ही पड़ा है, पता नहीं। सोच रही हूँ उसको निकाल के डब्बा में भर के फिर से पैक करके रख दूँगी। फिर सोचती हूँ चूहा अगर घुस के इसका तार वार उतार दिया तो हो गया, तो यही सोच के ना ऐसे ही पड़ा है, इसको भी अंदर नहीं कर रही हूँ। और कवर भी मैंने मंगाया था मीशो से, तो कवर भी लगा के रखी थी तो चूहा उसका अंदर आके पूरा हर चीज़ कुतर कुतर के बर्बाद कर दे रहा था एकदम। मेरा यहीं पे फूलदान रखा था, उसको पूरा काट काट के टुकड़ा टुकड़ा करके नीचे गिरा दे रहा था, इसलिए कवर को मैंने हटा दिया, क्योंकि उन लोगों को छुपने का जगह मिल जा रहा था, कवर लगा रहा था तो टीवी पे, तो उन लोगों को जैसे एकदम लॉटरी लग गया इस टाइप का हो गया था। जब टीवी में मैंने कवर लगाया था तो फिर वो कवर को निकाल के धो के फिर छज्जा में उठा के रख दी हूँ, क्योंकि धूल डस्ट के वजह से रखूँगी और चूहा हर चीज़ का बर्बादी कर देगा। और यहाँ पे ड्रेसिंग टेबल का जो शीशा है इसको भी थोड़ा क्लीन कर ले रही हूँ। और देखिए मुझे जो मिला था बॉडी लोशन ऑयल जो भी मिला था सारा को मैंने ड्रेसिंग टेबल पे सजा के रख दिया। और बाकी जो मेरे पास आइटम था सारा को मैंने अलमीरा में उठा के रख दी हूँ, क्योंकि मेरे लिए बहुत ही स्पेशल है, तो इसीलिए मैंने वहीं पे रख दिया है। अब बाहर रखूँगी तो धूल डस्ट जमा हो जाएगा, इसीलिए अलमीरा में एक किनारा खाली की हूँ और वहीं पे सारा का सारा चीज़ रख दी हूँ। लेकिन अब मुझे इस्तेमाल करना होगा, मैं निकाल के नेल पॉलिश वगैरह लगा लूँगी, लेकिन लिपस्टिक को निकाल दूँगी कहीं जाऊँगी तो। और ऐसे भी बाहर रखूँगी धूल डस्ट जमा हो जाएगा तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा। भले मैं जो जहाँ सामान खरीदती हूँ बाहर में ही रखती हूँ, कभी अलमीरा में नहीं रखती हूँ। तो मैं जब सामान खरीदती हूँ तो वो बात अलग है, लेकिन मुझे मिला है तो बहुत प्यार से मैं संभाल के उनको रखी हूँ, क्योंकि इसके उसके साथ बहुत सारा फीलिंग्स जुड़ा हुआ है जो मैं बता नहीं सकती हूँ, इसीलिए बहुत ही संभाल के रखी हूँ। और जो भी था सारा क्लीनिंग डस्टिंग जो भी है सारा हो चुका है। अभी गर्मी का टाइम आ गया है, अभी तो डेली ही क्लीन करना पड़ेगा। ठंडी का टाइम फिर भी तो महीना में दो तीन बार कर लेती थी, लेकिन अभी गर्मी का दिन है तो वीक में डेली ही करना पड़ेगा, लग तो रहा है। क्योंकि अभी तो पंखा चालू मतलब पंखा चलाना शुरू ही हुआ है, लेकिन इतना ज़्यादा धूल डस्ट आना चालू हो गया, पता नहीं लास्ट में और क्या हाल होने वाला है। तो थोड़ा सा देखिए, जो भी क्लीनिंग की थी, थोड़ा थोड़ा कागज़ वगैरह पूरा रूम पे भर गया है, उसको झाड़ू लगा के बाहर निकाल दे रही हूँ। तो गाइस वीडियो आप सब कैसा वीडियो देखना चाहते हो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, और वीडियो अच्छा लगे तो वो भी बताइएगा। जिस टाइप का वीडियो देखना है आप सब उसको बता दीजिएगा। अभी ना क्या है ना, मेरे को समय की वजह से मैं वीडियो कुछ दिनों से डाल नहीं पा रही थी, तो मेरा चैनल का थोड़ा रीच भी कम हो गया है। तो आप सबका सपोर्ट का मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, पहले जैसे सपोर्ट कर दिया कीजिए। मेरे टाइम की वजह से थोड़ा हुआ है, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा मेहनत करूँगी पहले जैसे करने के लिए। लेकिन वही अब क्या करूँ, मुझे मैं अकेली हूँ और बहुत सारा ज़िम्मेदारी है।